हरियाना में प्रचाल अंतिम चरंड पर चल रहा है तेगाउं से भाजपा प्रत्याशी राजवेश नागर के लिए जोरों पर प्रचाल प्रसाल लगतार जारी है उतर प्रदेश के उपमोखे मंतुरी ब्रचेश पाठक ने अस्माइलपूर में विधायक राजेश नागर की समर्थन में जनसभा को संबोधत किया इस दुरान ब्रचेश पाठक ने कहा कि हरियाना प्रदेश में तीसरी बार भाजपा की सरकार बन रही है उनोंने कहा कि कतई भूल ना करें वोट खराब हो जाएगी भार्टे जन्तापार्टी ही देश और प्रदेश का फला कर सकती है साथी राजेश नागर ने भी अपनी जीत का दावा किया उत्राखंड को भी अगर किसी ने बनाने का काम किया है तो भार्टी जन्तापार्टी ने बनाने का काम किया दूसरा कोई नहीं बनाता है इसलिए मैरे उत्राखंड के लोगों भाई बहरो मैं आपसे कहने के लिए आया हूँ कि सब लोग की कठा हो जाओ, 36 बिरादरी के लोगों का इकठा कर दो, भारती जंटा पार्टी के हमारे लोग पी प्रत्यासी आदरी राजेस नागर्जी को एक तरफा प्रिचंड बहुमत से जीत, पांस तारिंग को सुनिश्चित कर दे हूँ, मुझे पुटा चल गया जीता करके जा रहा हूँ, आज सब चुनाओ के बाद, आयोध्या में प्रहुरामलला के दर्सन के लिए आए, राजेस नागर्जी आपको एध्या ले करके आएंगे, आयोध्या धाम में रामलला के दर्सन की पूरी बेवस्था करने का काम, आपका भाई करेगा उत्तर प्रुद सब्सक्राइस से उपर उठकर पांस तारी को हमारे भाई राजेस नागर्जी को जिदा दे का काम करें, इनी सब्सक्राइब के साथ मैं आप सब का बहुत हो धन्यवाद क्यापित करते हुआ समात करता हूँ 123 के कलोणिया उमारे माने मुक्केमंत्री जी ने एक कलम से पास की है उसमें जाधातर करें हमारी जिघावविदान सब्सक्राइब करने के तिकथ उनमें विकास कराने के लिए नहीं अपरूड नहीं होती थी चाहे उनके सीवर लाइन की बात हो पानीगी लाइन की बात हो चाहे बिजली के खंबे हो तारे हो चाहे सडके हो चाहे ट्रास्वारबर हो और वैसे भी हमने आपके लिए अलग से एक सबस्टेशन बिजली का सैक्टर 37 में बना दिया है अब पिजली जब से हमारी सरकार केद्र में और प्रदेश में आई है कितने भी कास कारें हैं आप वे हैं चाहिए आपकी भारवाली सड़क होई आपकी ओमिंटलेव की सड़को दून भारती की सड़को चेतन मार्केट की सड़क पे काम चल रहा है यह बांद रोड जो मात्पूर से बना भी दिए गए और पांध रोड का भी काम पूरा हो गया है और अभी पसकी सर्विस भी आपको बदरपुर से पसंतुर तक मिल रही है और इस तरह से बहुत सारी कारे 22 वेड का उस्पिटल हमारा सेथपुर का स्कूल अपक्रेड सीवेसी पैटरन पर अभी पढ़ाई हो है उसकी नई बिल्डिंग भी बन गई है इस तरह से बहुत सारी काम हुए है मैं कहिए भी मानता हूं कि सब काम अभी पूरे नहीं हुए जैसे ही हमारी सरकार पीसरी पार जैसे आ रही है रोड ऑफ कंटक्ट खतम होगा मैं आपको पूर्ण विश्वास के साथ विश्वास दिलाता हूं कि सारे काम आपके पूरे करेंगे और आपने तो हमेशा ही भारती जन्ता को यहां से जिताकर बेजा है 199612 से आज तक यह भारती जन्ता पार्टी यहां पर ईस मंदल से पूरे मंदल से कभी भी हार कर नहीं है और 2019 में भी आपने अपने इस बेटे को, अपने इस भाई को, अपने इस साती को हर्याना की 90 की 90 विदानसवा में सबसे ज़्यादा बोट अगर किसी विदानसवा को मिली थी तो उतिका विदानसवा था और उसके लिए मैं आपका दाही दिल से धन्यवाद में करता हूँ अब भार भी परकर्ट करता हूँ और हमेशारी लिए रहूँगा